अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही इजी और सिंपल lauki के रायते की रेसिपी। दोस्तों, ये lauki ka rayta इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि इस रायते की रेसिपी को एक बार बनाने के बाद आपका मन करेगा कि इस रायते को बार-बार बनाया जाए। इस रायते को आप रोटी या फिर ज़ीरा राइस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम लौकी ले ली है, जिसको मैंने अच्छे तरीके से वॉश करके इसको बड़े टुकड़ों में कटिंग कर लिया है। तो देख सकते हैं आप, और इसका जो बीच का पार्ट होता है वो मैंने निकाल दिया है। तो हमें लौकी को बॉईल करना है, तो जिसके लिए यहाँ पर गैस ऑन कर लेते हैं। तो एक कुकर ले लेंगे। तो अभी सभी लौकी के पीस को हम कुकर में शामिल कर देंगे। तो इसी के साथ पानी शामिल कर देते हैं। तो ये देखिए, मैंने दो ग्लास करीब पानी शामिल कर दिया है। तो इसी के साथ नमक शामिल कर देंगे, आधा खाने का चम्मच। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए। तो अभी कुकर का ढक्कन लगा देते हैं। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और एक से दो सीटी आने तक का वेट करेंगे। तो चलिए जब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा बाउल ले लिया है, तो आप देख सकते हैं। तो इसी के साथ मैं यहाँ पर दही शामिल करूँगी। तो 500 ग्राम लौकी के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम करीब दही ले लिया है। तो इसी के साथ लहसुन अदरक का पेस्ट आधा खाने का चम्मच इसको शामिल कर देंगे। तो इसी के साथ लाल मिर्च पाउडर आधा खाने का चम्मच। तो मिर्ची भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसी के साथ ज़ीरा पाउडर शामिल कर देंगे आधा छोटी चम्मच। गरम मसाला पाउडर ये भी आधी छोटी चम्मच, इसको भी शामिल कर देंगे। इसी के साथ नमक आधा छोटी चम्मच। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए और ध्यान रखिए, क्योंकि हमने जो लौकी को बॉईल करने के लिए रखा है तो हमने उसमें भी नमक का यूज़ किया है, तो नमक आप अपने हिसाब से लीजिए। तो अभी इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे, फेंट लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से फेंट लेंगे। तो ये देखिए मैंने दही को अच्छे तरीके से फेंट लिया है। तो चलिए अभी हम लौकी को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए लौकी भी परफेक्ट कुक हो चुकी है। मैंने इसमें दो सीटियाँ लगाई हैं। तो बस एक जालीदार चम्मच की हेल्प से हम सभी लौकी को निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक बड़े बाउल में लौकी के पीस को निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। अभी इनको हल्का ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही हम इसका पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए लौकी के सभी पीसेस ठंडे हो चुके हैं। तो चलिए अभी हम पीस लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक ग्राइंडिंग जार ले लिया है। तो लौकी के सभी पीस को जार में शामिल कर देंगे और इसका अच्छा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने लौकी का एकदम बढ़िया सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। तो तैयार किया हुआ पेस्ट हम दही में शामिल कर देंगे। तो इसको अच्छे तरीके से बर्तन को साफ़ करके लें। ये देखिए, तो इसको अब अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, यानी फेंटेंगे अच्छे तरीके से। इसको इस तरीके से आप अच्छे तरीके से फेंटिए, ये सारी चीज़ें आपस में अच्छे तरीके से मिक्स हो जानी चाहिए। तो बस इसी स्टेज पर अभी एक गिलास पानी शामिल कर देंगे। तो पानी शामिल करने के बाद भी हम दो से तीन मिनट के लिए इसको अच्छे तरीके से फेंटेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी शामिल किया था, लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो इसमें मैं आधा गिलास करीब पानी और शामिल कर दूँगी। तो पानी शामिल करने के बाद हम एक दो मिनट के लिए इसको अच्छे से और फेंट लेंगे। रायते को आप अच्छे तरीके से फेंटिए, कोई जल्दबाजी मत करिए। तो ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। तो अभी ये एकदम परफेक्ट हो चुका है। तो ये देखिए, तो अभी रायते में तड़का लगाना बाकी है, तो जिसके लिए मैंने यहाँ पर गैस ऑन कर ली है और एक इस तरीके का पैन ले लेते हैं। तो पैन में मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल शामिल कर दिया है। ऑयल को अच्छा गर्म होने देते हैं। तो इसी के साथ एक छोटी चम्मच जीरा, जीरे को कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने कुछ सेकंड के लिए जीरा फ्राई कर लिया है। तो बस इसी के साथ गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और हम रायते में तड़का लगा देंगे। तो ये देखिए रायता बनकर तैयार है। तो ये लीजिए झटपट बनकर तैयार है आज की हमारी बहुत ही इजी और सिंपल लौकी के रायते की रेसिपी। दोस्तों ये lauki ka rayta बहुत ही ज़्यादा जल्दी और कुछ ही मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है। तो प्लीज़ बताइए आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिए और मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। और इस तरह की इजी और सिंपल रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल कुक विद Soha को सब्सक्राइब कर लें। और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिस, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो चलिए आने वाली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिए।